बच्चों, क्या मुझे तुम में से कोई जयामिती का अर्थ बता सकता है? सर, ये गणित की सबसे प्राचीन शाखा है हाँ, लेकिन क्या तुम इसे परिभाशित कर सकती हो? कोई और? सर, विभिन आकारों और आमापों के अध्यन को जयामिती कहते हैं बिल्कुल सही, जयामिती के कई प्रकार होते हैं जैसे युकलीटियन जयामिती, घैर युकलीटियन जयामिती, निर्देशांक जयामिती इत्यादी आज हम निर्देशांक जयामिती के बारे में सीखेंगे, तो आओ शिरू करें उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे निर्देशांक जैमिती की अवधारणा समझना कारतिय पधती की व्याख्या करना निर्देशांक अक्षों से किसी बिंदू की लामबिक दूरी मापना यदि निर्देशांक ग्याथ हो, तो किसी तल में एक बिंदु का निर्धारन करना निर्देशांक जयमिती में प्रियोक्त पदों को परिभाशित करना परिभाशा ग्रिट क्षैतिज और उर्धवाधर रेखाओं के प्रारूप को ग्रिट कहते हैं, जो समानिता वर्ग का निर्माण करते हैं एक्स अक्ष किसी ग्रिट पर एक क्षैतिज संख्या रेखा, एक्स, सबसे छोटी और ज्यादा तर चैतिज रेखा होती है वाई अक्ष निर्देशांग पर एक उर्धवाधर रेखा, वाई सबसे बड़ी रेखा होती है और सीधे उपर को जाने वाली या उर्धवाधर होती है निर्देशांग किसी ग्रिड में किसी बिंदू की अवस्थिती का निर्धारं करने वाली संख्याओं का क्रमित युक्म जैसे तीन, चार निर्देशांक जयामिती की परिभाशा निर्देशांक जयमिती जयमितिये रूप से निरूपित संख्याओं के क्रमित युक्म का अध्यान है किसी तल में किसी बिंदू की अवस्थिती को निर्धारित करने की पध्धती या निर्देशांक जयमिती का प्रारंभिक विकास रहने दकारते ने किया था इस पद्धती को प्राया कार्थिये पद्धती कहा जाता है कार्थिये पद्धती कार्थिये निर्दशांग पद्धती का प्रयोग बिंदु के निर्धारण और ग्राफ रेखाओं को खीचने में किया जा सकता है इसे आयताकार निर्दशांग पधती भी कहा जाता है मोलता या दो संख्या रेखाओं का युक्म है X अक्ष और Y अक्ष X अक्ष को भुझ भी कहते हैं Y अक्ष को कोटी भी कहते हैं निर्देशांग को बंद कोश्ठक में लिखते हैं एक्स निर्देशांग को पहले और वाईर निर्देशांग को उसके बाद लिखते हैं। केंद्रिया दोनों अक्षों का प्रतिछेद शुन्ने शुन्ने होता है। कार्तिये पधती में प्रयुक्त पद। आईए आगे बढ़ने से पहले कुछ परिभाशां को देखें। संख्या रेखा एक सीधी रेखा होती है जस पर पूरांग समान दूरी पर बिंदु के रूप में चिहनित होते हैं। मूल बिंदु एक संख्या रेखा जो एक निश्चित बिंदु द्वारा दो सम्मित आदे भागों में बटी होती है उसे मूल बिंदु कहते हैं। यह संख्या शुन्ने होती है। निर्देशांक तल एक दूई विमिये तल में प्रतीक बिंदू एक निश्चित संख्याद्वारा प्रदशित होता है और इसके उलड़ भी सत्य है इसे XY तल भी कहते हैं निर्देशांक अक्ष धनात्मक और रनात्मक दोनों तिशाओं में X अक्ष और Y अक्ष को संयुक्त रूप से निर्देशांक अक्ष कहते हैं चतुर्थांश अक्ष तल को चार चतुर्थांशों में विभाजित करता है प्राथम चतुर्थांश में X और Y धनात्मक होते हैं दूसरे चतुर्थांश में X रणात्मक लेकिन Y धनात्मक होता है। निर्देशांक अक्षों से किसी बिंदू की लांबिक दूरी का मापन आएए अब सीखें कि एक बिंदू की निर्देशांक अक्ष से लांबिक दूरी कैसे मापी जाती है। अब X और Y अक्षों से बिंदू A की लांबिक दूरी का मापन करना सीखें। हल एक्स अक्ष पर लंब ए-म खीचिये और वाई अक्ष पर लंब ए-न खीचिये हम देख सकते हैं कि बिंदू A की एक्स अक्ष के सापेक्ष धनात्मक दिशा में वाई अक्ष से मापी गई लामबिक दूरी है और विंदू A की वाई अक्ष के सापेक्ष धनात्मक दिशा में एक्स अक्ष से मापी गई लामबिक दूरी है और विंदू A की वाई अक्ष के सापेक्ष धनात्मक दिशा में एक्स अक्ष से मापी गई लामबिक दूरी है चरण एक, बिंदू एका एक्स निर्देशांक घटा तीन है, जैसा कि नीचे दिखाया गया है, एक्स अक्ष के सापेक्ष वाई अक्ष से मापी गई इसकी लाम्बिक दूरी तीन है. चरण दू, बिंदू एका वाई निर्देशांक पांच है, जैसा कि नीचे दिखाया गया है, वाई अक्ष के सापेक्ष एक्स अक्ष से मापी गई इसकी लाम्बिक दूरी पांच है. चरण तीन, अब पहले एकस निर्देशांक और फिर उसके बाद वाई निर्देशांक को लिखकर निर्देशांकों को कोष्ठक में बंद कीजे, इस प्रकार बिंदू एका निर्देशांक घटा तीन, पांच है. निर्देशांक तल में एक बिंदू को आलेखित करना. और अपने एककों का चयन इस प्रकार करते हैं कि दोनों अक्षों पर एक सेंटिमीटर एक एकक को निरुपित करता हो. चरण दो, मूल बिंदू से प्रारंब करके रणात्मक एकस अक्ष पर चार एकक गिनिये, जोकी घटा चार है, और संगत बिंदू एम के रूप में अंकित कीजिए. चरण तीन, अब मूल बिंदू से धनात्मक वाई अक्ष पर चार एकक गिनिये, जोकी चार है, और संगत बिंदू को एम के रूप में अंकित कीजिए. चरण चार, एम से प्रारंब करके वाई अक्ष पर धनात्मक दिशा में चै एकक गिनिये, और एम से शुरू करके एकस अक्ष पर रनात्मक दिशा में चार एकक गिनिये. दोनों रेखाओं के मिलन बिंदू को एके रूप में अंकित कीजिए. क्या आप जानते हैं? सर आईसेक न्यूटन ने सर्व प्रत्थम त्रीतिय घात के बहुपतवाले आकृतियों और ग्राफों के संग्रेह में रनात्मक निर्देशांकों का प्रियोग किया था. निर्देशांग जयामिती को विशलेश रनात्मक जयामिती भी कहते हैं, यानि निर्देशांग पद्धती और बीजगनित एवं विशलेशन के सिध्धांतों के प्रयोग से जयामिती का अध्यान सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं जिसमें प्रतीक बिंदू सिर्फ एक ही संख्या से प्रदशित होता है और इसके उलट भी सत्य है तल की क्षेतिच रेखा को एक्स अक्ष और उर्द्वा धर रेखा को वाई अक्ष कहते हैं निर्देशांक अक्ष तल को चार चतुर्थांशों में विभाजित करते हैं किसी बिंदू की वाई अक्ष से दूरी उसका एक्स निर्देशांक या भुज कहलाती है और बिंदू की एक्स अक्ष से दूरी उसका वाई निर्देशांक या कोटी कहलाती है मूल बिंदू का निर्दशांग शुन्ने शुन्ने होता है किसी बिंदू का निर्दशांग पहले चतुर्थांश में धन धन दूसरे चतुर्थांश में रिन धन तीसरे चतुर्थांश में रिन रिन और चौथे चतुर्थांश में धन रिन के रूप में होता है